हेलो गाइस, मैं हूं लोकेश और आज के वीडियो के अंदर है हमारे पास में hawkins की तरफ से एक बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट, बहुत ही शानदार क्वालिटी का प्रोडक्ट जो कि hawkins का एक डोसा तवा। ये जो डोसा तवा है कोई सिंपल डोसा तवा नहीं है, ये एक triply stainless steel dosa tawa जो कि बहुत ही अच्छी क्वालिटी, बहुत ही अच्छी थिकनेस के साथ में यहाँ पर आपको मिल जाता है। कुछ इस टाइप के बॉक्स के अंदर ये डोसा तवा आपको यहाँ पर मिलता है। साथ ही साथ अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट साइजेस के अंदर ये आपको मिल जाता है और साथ ही साथ मल्टी यूज़ प्रोडक्ट है, मतलब ऐसा नहीं कि सिर्फ और सिर्फ डोसा बनाने के अंदर आप इसे यूज़ में ले सकते हैं। डोसा के अलावा काफ़ी अच्छी अच्छी डिशेज जो है आप इस डोसे तवे के अंदर बना सकते हैं। शुरुआत करते हैं हम इसकी unboxing के साथ में। यहाँ पर इसके बॉक्स को ओपन करते हैं और साथ ही साथ ये डोसा तवा है आपके सामने कुछ इस तरीके से आ जाता है। पॉलीथीन को रिमूव किया है, पूरा का पूरा कंप्लीट प्रोडक्ट आप लोगों के सामने है गाइस। यहाँ पर इस डोसे तवे के साथ में आपको मिल जाता है एक नायलॉन का स्क्रबर, साथ ही साथ एक वारंटी कार्ड, साथ ही साथ एक वुडन पलटा, साथ ही साथ एक इंस्ट्रक्शन मैनुअल और रेसिपी बुक। ठीक है, तो कुछ इस तरीके का ये जो है आपका डोसा तवा है। आप देख सकते हैं पूरा कंप्लीट stainless steel के अंदर आपको ये जो डोसा तवा है मिल जाता है। साथ ही साथ इसकी जो लुकिंग है वो बहुत ही प्यारी है। साथ ही साथ इसका जो वेट है वो भी काफ़ी अच्छा खासा है। एक बार जैसे आप हाथ में लेंगे आपको लगेगा कि नहीं भैया कोई प्रोडक्ट है, कोई डोसा तवा है। नॉर्मल से थोड़ा सा ज़्यादा वेट के साथ में ये जो डोसा तवा आपको मिल जाता है, बिकॉज यहाँ पर पूरी की पूरी कंप्लीट stainless steel यूज़ में ली गई है। साथ ही साथ अगर वेट की बात करें तो अराउंड 1.2 केजी के आसपास इसका जो वेट है वो निकल के आता है। जैसा मैंने आपको बताया कि डिफरेंट डिफरेंट साइज़ के अंदर ये जो डोसा तवा आपको यहाँ पर मिल रहा है, तो यहाँ पर जो दो साइज़ आपको मिल जाती है वो है 26 सेंटीमीटर, साथ ही साथ 28 सेंटीमीटर। एट ए टाइम ये जो डोसा तवा मेरे पास में रखा हुआ है वो है 28 सेंटीमीटर का और साथ ही साथ इसके जो एक्चुअल डायमीटर है वो है 28.3 सेंटीमीटर। ठीक है, तो आप देख सकते हैं ये जो डोसा तवा आपको Honeycomb Non Stick के साथ में मिल जाता है। कुछ इस तरीके की नॉन स्टिक कोटिंग की गई है जो कि एक तरीके से P F O A free non stick coating भी है। मतलब आप ये कह सकते हैं एक तरीके से फूड ग्रेड प्रोडक्ट हो सकता है आपके लिए। साथ ही साथ जिस तरह से यहाँ पर नॉन स्टिक कोटिंग की गई है वो कुछ इस तरीके से की गई है कि ये जो आपका डोसा तवा है इसकी जो ऊपर वाली सरफेस है वो आपकी मेटल स्पून फ्रेंडली भी है, तो आपकी जो लिमिटेशन है मेटल स्पून नहीं चलाने की वो एक तरीके से खत्म हो जाती है। यहाँ पर four M M extra thick triply stainless steel के साथ में जो डोसा तवा है यहाँ पर आपको मिल जाता है, जिसकी वजह से इसके अंदर इवनली हीट डिस्ट्रीब्यूट होती है। मतलब जितना सेंटर से ये जो डोसा तवा है गर्म हो रहा है उतना ही साइड से किनोर से भी ये जो है गर्म होने वाला है। ठीक है, तो इसकी वजह से आप जो है काफ़ी अच्छी अच्छी डिशेज इसके अंदर बना सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर इस डोसे तवे के अंदर आपको जो बेस लेयर मिलती है, जो नीचे की लेयर मिल जाती है, वो आपको मिल जाती है 430 ग्रेड की magnetic induction friendly stainless steel. इसकी वजह से ये जो डोसा तवा है आपका गैस के साथ साथ induction पर भी वर्क करेगा, तो इजीली आप उसके हिसाब से भी इसे परचेज कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपको यहाँ पर रोजवुड के हैंडल मिल जाते हैं और इस रोजवुड हैंडल की वजह से इसकी जो लुकिंग है वो और ज़्यादा एनहेंस हो जाती है। आपका डोसा तवा चाहे कितना भी गर्म हो जाए लेकिन आपका ये जो हैंडल है बिल्कुल गर्म नहीं होने वाला, आप ईजिली जो है इसे हैंडल कर सकते हैं। साथ ही साथ इस हैंडल को जो है बहुत ही अच्छी तरीके से तीन रिवेट्स लगाकर यहाँ पर कसा गया है, तो इसके अंदर भी किसी भी तरह की कोई भी शिकायत आने की संभावना नहीं है। साथ ही साथ शुरुआत में मैंने जैसा आपको बताया कि ये जो प्रोडक्ट है आप लोगों के लिए मल्टी यूज रहने वाला है, ऐसा नहीं कि सिर्फ और सिर्फ डोसे के हिसाब से आप इसे यूज़ में ले सकते हैं। ऐसा मुझे लगता है कि इस डोसे तवे को आप जो है एज ए रोटी तवा, चपाती तवे की तरह भी यूज़ में ले सकते हो, तो उस हिसाब से भी बिल्कुल परफेक्ट हो सकता है। लो ऑयल कुकिंग के अंदर तो बिल्कुल परफेक्ट है ही। यहाँ पर 28 सेंटीमीटर के इस डोसे तवे की जो कंपनी ने प्रिंट रेट मेंशन कर रखी है वो है 1950, मतलब उन्नीस सौ पचास रुपये, और अराउंड टेन परसेंट लेस करने के बाद में आपको ये जो प्रोडक्ट है सत्रह सौ पचास रुपये की रेंज के अंदर मिल जाएगा। इस रेट के अंदर ये 28 सेंटीमीटर का डोसा तवा बिल्कुल परफेक्ट हो सकता है, तो निश्चिंत ही आप इस डोसे तवे के ऊपर स्विच कर सकते हैं। क्वालिटी के अंदर किसी भी तरह की कोई भी कंप्लेन नहीं आने वाली। साथ ही साथ अगर इस प्रोडक्ट को बहुत ही अच्छी रेट में परचेस करना चाहें तो बहुत ही अच्छे डिस्काउंट का लिंक जो है मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप इजीली वहां से जाकर परचेस कर सकते हैं और दिए गए लिंक से आपको कुछ भी एक्स्ट्रा पे करने की आवश्यकता नहीं होगी। बिल्कुल ओरिजिनल प्रोडक्ट बहुत ही अच्छे दाम पर आपको वहां पर मिल जाएगा। साथ ही साथ इस टाइप की वीडियोज़ मैं जनरली आप लोगों के लिए लेके आता रहता हूँ, जिससे आप लोगों की परचेसिंग थोड़ी सी ईजी हो सके। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा दोस्तों। धन्यवाद।